दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Mohd Rafi साहब का इंतकाल 31 जुलाई सन 1980 को हुआ था। Rafi साहब मात्र 56 साल की उम्र में इस फानी दुनिया को अलविदा कह गए थे और अपने करोड़ों चाहने वालों को एक कभी खत्म न होने वाला दर्द दे गए थे। जब Rafi साहब का इंतकाल हुआ तब इस्लाम का सबसे पवित्र माना जाने वाला रमज़ान का पाक महीना चल रहा था और रात करीब 10 बजे का वक्त था जब Rafi साहब का इंतकाल हुआ था। जब Rafi साहब के जनाजे को लेकर जाने की तैयारी हो रही थी उस वक्त बहुत ही ज़बरदस्त बारिश हो रही थी। वैसे तो आमतौर पर जुलाई के महीने में मुंबई में बहुत ही ज़्यादा बारिश होती है, लेकिन उस दिन ऐसा महसूस हो रहा था कि Rafi साहब के गम में आसमान भी रो रहा है। ऐसे में सबको लगा कि Rafi साहब के जनाजे को अगर Rafi mantion लेकर जाएंगे, जो कि Bandra में है, तो भीड़ बहुत ज़्यादा हो जाएगी और लोगों को Rafi साहब के लिए अपने जज्बातों पर काबू रखना बहुत ही मुश्किल होगा। इसीलिए आखिर में ये फैसला लिया गया कि Rafi साहब के जनाजे को रात भर तो हॉस्पिटल में ही रोकते हैं। और इसके अलावा एक वजह ये भी थी कि उस वक्त वहाँ पर उनके एक ही बेटे शाहिद रफ़ी मौजूद थे और उनके बाकी बेटे लंदन में थे, तो हो सकता है थोड़ा इंतज़ार करने पर बाकी बच्चे भी Rafi साहब के आखिरी दीदार के लिए मुंबई पहुँच जाएँ। इसीलिए Rafi साहब के जनाजे को रात भर हॉस्पिटल में ही रोकने का फैसला किया गया। उसके बाद Rafi साहब के साले ज़हीर साहब और भूपिंदर सिंह जी और उत्तम सिंह जी वहाँ पर रुक गए। भूपिंदर सिंह जी, जैसा कि आप जानते हैं, बहुत जाने माने गायक हैं और उत्तम सिंह जी बहुत जाने माने संगीतकार हैं। इत्तेफाक से उस वक्त हॉस्पिटल के रूम का एसी सही से काम नहीं कर रहा था, तो बर्फ़ की सिल्लियाँ मंगाई गई ताकि रात भर कोई दिक्कत ना हो। सुबह होने पर उत्तम सिंह जी और कुछ लोगों ने फैसला किया कि कुछ फूल भी Rafi साहब के जनाजे पर होना चाहिए और वो लोग फूलों की दुकान पर पहुंचे। अब एक और इत्तेफाक की दुकान मंदिर के पास थी और उस दुकान से फूल ले जाकर देवी देवताओं पर चढ़ाए जाते थे। वहाँ से उन लोगों ने काफ़ी सारे फूल ले जाकर Rafi साहब के जनाजे पर रख दिए। उसके बाद Rafi साहब के जनाजे को Rafi mantion ले जाया गया। वहाँ से Rafi साहब का जनाजा ओपन ट्रक में सांता क्रूज के कब्रिस्तान के लिए ले जाया गया। Rafi साहब के इंतकाल की खबर जंगल की आग की तरह सब तरफ फैल चुकी थी और जिसने भी सुना वो अपने सारे काम छोड़कर Rafi साहब के आखिरी सफ़र का साथी बनने के लिए Rafi साहब के घर से कब्रिस्तान तक जाने के लिए Bandra में Rafi साहब के घर Rafi mantion पहुंचना शुरू कर दिया। इस तरह हज़ारों की भीड़ Rafi साहब के आखिरी सफ़र का गवाह बनने के लिए उनके साथ चली। क्या हिंदू, क्या मुस्लिम, क्या सिख और क्या ईसाई, हर धर्म के लोग Rafi साहब के आखिरी सफ़र के गवाह बने। और जब Rafi साहब का जनाजा कब्रिस्तान पहुंचा तो लोग उनकी आखिरी झलक पाने को बेताब थे। बहुत सारे लोग कब्रिस्तान की दीवारों पर चढ़ गए। कब्रिस्तान की दीवारों पर कांच लगे होने की वजह से बहुत से लोगों के हाथों से खून भी बह रहा था, फिर भी लोग पीछे नहीं हट रहे थे। जब Rafi साहब को दफना दिया गया तो उसके बाद कई सारे लोग Rafi साहब की कब्र की मिट्टी भी अपने साथ Rafi साहब की निशानी के तौर पर ले गए। तो दोस्तों, ऐसा था Rafi साहब का आखिरी सफ़र जिसने सभी को रोने पर मजबूर कर दिया था। Rafi साहब के इंतकाल पर भारत सरकार ने भी 2 दिन का राष्ट्रीय शोक घोषित किया था। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों, वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। हमारे चैनल पर आप नए हो, आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ ही साथ घंटे के निशान को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Yeah.